मैं डॉक्टर Amit Bhatnagar पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हूँ और इस चैनल के माध्यम से मैं प्रयास कर रहा हूँ किसानों तक सही जानकारी पहुँचे ताकि उसका पूरा लाभ खेती में ले सकें। इसके लिए मैंने अपने चैनल पे एक प्लेलिस्ट बनाई है कृषि किसान। ये कृषि किसान प्लेलिस्ट हिंदी में है, जो किसान भाइयों के लिए बहुत लाभकारी है और इसके वीडियो सुनकर के आप सही जानकारी ले सकते हैं। और भी बहुत सारी प्लेलिस्ट हैं जो एग्रीकल्चर के कोर्सेज से रिलेटेड हैं, वो भी एग्रीकल्चर के लिए बहुत हेल्पफुल है। लेकिन किसान भाइयों के लिए खास तौर से कृषि किसान प्लेलिस्ट है। आज जो मैं बात करना चाहता हूं वो ये है कि गेहूँ में बुआई के समय अगर हम पूरी खाद नहीं दे पाए हैं, फास्फोरस खाद रह गई है या पोटेशियम खाद रह गई है, तो हम ऐसा क्या करें कि गेहूँ में कल्लों का फुटाव पूरा हो और जो उसके कल्ले निकले, टिलर्स निकले, स्वस्थ निकले। देखिए, जो गेहूँ की जो उपज निर्भर करती है वो कल्लों पर निर्भर करती है कि कल्ले कितने निकले हैं और उन कल्लों में कितनी बालियाँ हैं और बालियों में कितना दाना भरा है। तो कुल मिलाकर ये पूरी जो गेहूँ की उपज है कल्लों और उसके बालियों के साइज पर निर्भर करती है। और ये जो कल्ले निकलने की अवस्था ये बहुत ही महत्वपूर्ण अवस्था है और इस अवस्था पर पौधे को पूरा खाद पानी मिलना चाहिए, नहीं तो कल्ले कमजोर रह जाते हैं, संख्या में कम रहते हैं और पूरी बढ़वार नहीं होती, जिससे दानों की उपज पर सबसे ज्यादा असर पड़ता है। बाद में इस अवस्था के बाद हम चाहे कितना सिंचाई कर लें, कितनी खाद दे लें, उसका असर फिर उतना नहीं आता है। तो जो शुरू की अवस्था ये बहुत महत्वपूर्ण अवस्था है और इस ये जो महत्वपूर्ण अवस्था है ये है CRI stage. आपने इस स्टेज के बारे में सुना होगा, बहुत वीडियोस देखे भी होंगे और मैंने भी CRI stage पे वीडियो अपलोड कर रखे हैं, आप कृषि किसान प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। ये CRI stage बुआई के लगभग 20 से 25 दिन बाद आती है अगर हमने समय से बुआई की है तो। और अगर हमने देर से बुआई की है, ठंड के दिन है, दिसंबर में बुआई हो रही है, तो फिर ये 25 से 30 दिन बाद आती है, थोड़ा लेट हो जाती है। तो ये जो CRI stage है जनरली सामान्यतः 3 हफ्ते में आती है और इसी स्टेज पर हमको पहली सिंचाई करनी है और जो खाद रह गई है बुआई के समय वो हमको यहाँ प्रयोग करनी है, लेकिन सारी खाद प्रयोग नहीं करनी है। तो कल्ले बहुत अच्छे निकले, फुटाव बहुत अच्छा हो तो हमको 2-3 बातों का शुरू से ही ध्यान रखना चाहिए कि शुरू में बुआई के समय हमें पूरी जितनी जरूरत है गेहूँ की उस क्षेत्र के अनुसार, उस मिट्टी के अनुसार जो संस्तुत मात्रा है, हमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम बुआई के समय मिट्टी के अंदर दवा देना चाहिए। फास्फोरस पोटेशियम की तो पूरी मात्रा देनी चाहिए, क्योंकि फास्फोरस और पोटेशियम बहुत ज्यादा जमीन के अंदर चलते नहीं है, जहाँ रहते हैं वहीं पड़े रहते हैं, जबकि नाइट्रोजन पानी के साथ घूमती रहती है। तो उस समय आप एक तिहाई नाइट्रोजन दे दीजिए। अब मान लीजिए कि आपके उस समय फास्फोरस नहीं मिल पाई या पोटेशियम नहीं मिल पाया और आपने केवल नाइट्रोजन ही दी है, तब अब हम क्या कर सकते हैं, क्या हमारे पास उपाय हो सकता है। देखिए, जो CRI stage आएगी ये आपकी 20 से 25 दिन बाद आएगी, तो आपको इस अवस्था का बहुत ध्यान रखना है। तो ये जो CRI stage है यही कल्ले निकलने की अवस्था है, बिल्कुल आप इसको ध्यान रखें, इसी अवस्था पर कल्ले निकलते हैं। इस पर मैं एक वीडियो बना चुका हूं, आप उसको देख सकते हैं कैसे निकलते हैं। तो ये जो इस समय आपको सिंचाई करनी है, तो यहाँ सिंचाई मस्ट है। मस्ट का मतलब आपको देनी ही देनी है, अगर आप नहीं देंगे या नमी कमी रहती है तो बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है। अगर मान लीजिए बारिश आती है, खेत में नमी अच्छी है, तो आप इसको थोड़ा लेट कर सकते हैं। लेकिन सामान्यतः होता यह है कि हम पलेवा करके गेहूं बोते हैं और 20-21 दिन बाद फिर खेत सूखने लगता है और उस समय सिंचाई की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ आपको 21-22 दिन पर, 21 से 22 दिन या 20 से 25 दिन के बीच में सिंचाई करनी है। तो ये तो काम जरूरी है, ये पहली सिंचाई है जो कल्लों के फुटाव के लिए जरूरी है। अब हमारे पास खाद देखनी है कि हमको खाद कितनी देनी है। देखिए, एक तिहाई नाइट्रोजन तो आपको बुआई के समय देनी रहती है और उस समय यूरिया उपलब्ध रहती है, आप यूरिया के माध्यम से दे सकते हैं या एनपीके के माध्यम से दी होगी, किसी भी खाद के माध्यम से दी होगी। लेकिन यहाँ पे जो आपको जो शेष नाइट्रोजन देनी है वो वन थर्ड नाइट्रोजन देनी है एन। अगर आप मान लीजिए आपकी संतुलित मात्रा 120 किलो नाइट्रोजन प्रति हेक्टर है, तो फिर यहाँ आपको 30 kilogram nitrogen, one third sorry 40 kilogram हो गई, 40 किलोग्राम नाइट्रोजन प्रति हेक्टर आपको देनी है। ये देखिए बहुत कैलकुलेशन वाली बात है, ये प्रति हेक्टर देनी है, ये नाइट्रोजन है, यूरिया नहीं है। अब अगर आप इसको एकड़ बदलेंगे तो 16 किलोग्राम प्रति एकड़ आ जाएगी। 16 किलोग्राम प्रति एकड़ नाइट्रोजन आपको देनी है। बहुत ज्यादा नाइट्रोजन देंगे तो उसका नुकसान हो जाएगा, कल्ले जल सकते हैं। ज्यादा नाइट्रोजन देने से पौधे जलते हैं क्योंकि वो नाइट्रोजन फिर टॉक्सिक हो जाती है। आप सोचेंगे बहुत ज्यादा नाइट्रोजन देने कल्ले ज्यादा निकलेंगे, उसका विपरीत प्रभाव पड़ जाएगा, पत्तियां जल जाएंगी। तो 16 किलोग्राम ये तब है जब आपकी संस्तुत मात्रा 120 किलोग्राम प्रति हेक्टर की है। तो आपने कहां दी है, वन थर्ड तो आपने दे दी है बुआई के समय, और वन थर्ड आप देंगे पहली सिंचाई के समय, और जो बाकी की बची वो देंगे दूसरी सिंचाई के समय। तो ये वन थर्ड की मात्रा है। मान लीजिए 150 किलोग्राम संस्तुत मात्रा है तो फिर ये 50 किलोग्राम वन थर्ड मतलब एक, एक तिहाई 50 किलोग्राम हो जाएगी। और फिर आप उसको कन्वर्ट कर लीजिए, उसमें एकड़ में निकल आएगी 20 किलोग्राम हो जाएगी। तो ये 100 किलोग्राम नाइट्रोजन आपको देनी है एकड़ में। तो यूरिया कितनी होगी? देखिए यूरिया निकालने का सीधा फॉर्मूला ये होता है, जितनी नाइट्रोजन होती है उसको दो दशमलव एक सात से गुणा कर दीजिए तो वो आपकी आ जाएगी यूरिया। तो आप जितनी भी नाइट्रोजन उसको दो दशमलव एक सात से करेंगे यूरिया आ गई। यहाँ तो नाइट्रोजन की पूर्ति हो जाएगी। अब बात आती है फास्फोरस की। फास्फोरस बहुत ही महत्वपूर्ण तत्व है और फास्फोरस जड़ों की विकास के लिए बहुत जरूरी है। और जो कल्ले निकलते हैं, देखिए कल्ले के में अपनी जड़ें भी होती हैं और जब तक जड़ें नहीं निकलेंगी कल्ले का विकास नहीं होगा। फास्फोरस की अगर कमी रहेगी कल्ला तो निकल जाएगा लेकिन उसकी जड़ छोटी रह जाएगी। अगर जड़ छोटी रह गई तो फिर कल्ले का विकास नहीं हो पाएगा। आप, मैं इसको थोड़ा सा चित्र के माध्यम से समझाने का प्रयास करता हूं ताकि आपको इसकी और क्लियरिटी हो जाए कि कैसे फास्फोरस काम कर रहा है और हमको कौन सी खाद देनी चाहिए अगर हमारे पास बुआई के समय छूट गई है तो।
फास्फोरस का जो मुख्य काम है वो जो है जड़ों को निकालने का है, और अगर फास्फोरस कमी रह गई तो फिर ये जड़ें छोटी रह जाती हैं, जिससे पौधे पर उसका बुरा असर पड़ता है। और वैसे तो देखिए पूरा फास्फोरस हमको बुआई के समय देना है, अगर बुआई के समय नहीं दे पाए हैं तो अब हम क्या करें। ये मान लीजिए मिट्टी है, ये बीज है। अब मैंने इसको पहले भी दो तीन वीडियो में दिखाया है कि किस तरह से ये जड़ निकलती है और ये पौधा इस तरह से बढ़ता है और यहाँ बीच में आकर के क्राउन बनता है। ये इस समय तक आप देखें गेहूं की ये अवस्था होती है, यहाँ से जड़ें निकलनी शुरू होती हैं। और इस समय फास्फोरस जो हमने शुरू में बुआई के समय दिया रहता है तो ये जड़ें परमानेंट जड़ें होती हैं, यही अपना काम करती हैं, बाकी की जड़ें ये काम नहीं करती कुछ दिनों बाद। तो यहाँ से कल्ले निकलते हैं। अब हर कल्ले की अपनी जड़ है, तो ये कल्ले निकल रहे हैं यहाँ से। तो आपने नाइट्रोजन दे दी, कल्ले तो निकल आएंगे, लेकिन ये जड़ें कैसे बढ़ेंगी? बिना फास्फोरस के जड़ें अपना काम नहीं कर पाती हैं। तो अगर आपने शुरू में बुआई के समय दी है तो फास्फोरस अपना काम कर जाएगा। अब नहीं दी, आपको नहीं मिल पाई डीएपी उस समय, या आपको एनपीके फर्टिलाइजर नहीं मिल पाया, तो क्या करें? वैसे तो बुआई के समय एनपीके फर्टिलाइजर हमको प्रयोग करना चाहिए, उसमें तीनों तत्व है, नाइट्रोजन भी है, फास्फोरस भी है, पोटेशियम भी है। अगर नहीं मिल पाई है हमें और डीएपी हमें बाद में मिल रही है, तब उसका उपाय देखिए क्या हो सकता है। कुछ किसान भाई डीएपी इस समय डालते हैं और माना हमने डीएपी यहां डाली। अब देखिए थोड़ा इसको चित्र के माध्यम से समझिए, डीएपी का यहां डाली, अब हम जो भी खाद डालेंगे, यूरिया डालें, डीएपी डालें, उसके बाद हम पानी देंगे, तो पानी के साथ ये खाद कहां आनी चाहिए? जड़ में आनी चाहिए। और ये जो दूरी है, ये दूरी है दो से तीन सेंटीमीटर। जो जड़ें जहां से निकल रही हैं दो से तीन सेंटीमीटर तक की जड़ें हैं, नीचे आ रही हैं। तो इस खाद को यहां तक पहुंचना बहुत जरूरी है। अब डीएपी में क्या होता है, डाई अमोनियम फास्फेट है, नाइट्रोजन भी है, फास्फोरस भी है। नाइट्रोजन तो क्या होता है, पानी में घुल के नीचे आ जाती है, नाइट्रोजन पानी के साथ चलती है, लेकिन फास्फोरस नहीं चलता। अब क्या होगा, पानी के साथ जब आप डीएपी डालेंगे तो यह तो नीचे आ जाएगा, लेकिन फास्फोरस ऊपर रह जाएगी। अब फास्फोरस कहां रह जाएगी, फंस करके यहां रह जाएगी, ऊपर की तरफ रहेगी। तो यह प्रभाव डीएपी का किसका आ रहा है, नाइट्रोजन का आ रहा है। अब डीएपी यहां पे रह गई है, लेकिन हम यहां पे चूंकि हमने शुरू में नहीं डाली है तो हम डीएपी डाल सकते हैं। देखिए खड़ी फसल में एसएसपी और डीएपी नहीं डालनी चाहिए, लेकिन अगर बुआई के समय रह गई है तो पानी के समय आप डीएपी डाल दीजिए पहली सिंचाई से पहले, और फिर पानी दीजिए। लेकिन पहला पानी हम गहरा भी नहीं देते कि जब बिल्कुल बह करके नीचे आ जाए, थोड़ा घुल के आ जाए। पहला पानी हल्का ही देना है, नहीं तो गेहूं पीला पड़ जाएगा। अब ये समस्या है, तो इसको नीचे कैसे लाएं? तो देखिए जब हम डालेंगे और पहले सिंचाई करेंगे थोड़ा ये नीचे आ जाएगी, थोड़ा सा नीचे आएगी पानी के साथ, और जब हम दूसरी सिंचाई करेंगे तब ये बिल्कुल नीचे तक आ जाएगी, थोड़ा सा पानी के साथ आ जाएगी, हालांकि सारा नहीं आएगी क्योंकि मिट्टी के कणों के साथ बन जाती है, लेकिन फिर भी उससे बेहतर है कि ना डालें।
वैसे तो हमें कहाँ डालनी थी, बुआई के समय डालनी थी। डीएपी एसएसपी खड़ी फ़सल में नहीं डालते हैं। फिर से मैं इस बात को बता रहा हूँ, इस पर मैंने वीडियो बना चुका हूँ कि एसएसपी और डीएपी को खड़ी फ़सल में नहीं डालें, लेकिन समस्या ये आ गई है कि उस समय बुआई के समय थी नहीं, अब क्या करें? तो सिंचाई के समय आप डाल सकते हैं, तो उस समय तो उसका असर नाइट्रोजन का आ जाएगा, थोड़ी सी नीचे आएगी, और जब दूसरी सिंचाई करेंगे तो दूसरी सिंचाई के साथ ये थोड़ा सा और नीचे आएगी, थोड़ा बहुत लाभ मिल जाएगा। पूरा लाभ तो नहीं मिलेगा, लेकिन थोड़ा बहुत लाभ फास्फोरस का मिल जाएगा, और जब फास्फोरस का लाभ मिलेगा तो ये जड़ें बढ़ना शुरू हो जाएँगी। तो अब जैसी जड़ बढ़ेंगी तो ये जो कल्ले हैं इन, इन इनकी लंबाई भी बढ़ेगी, पत्तियाँ भी बढ़ेंगी, क्योंकि सारा जो है जड़ पर निर्भर कर रहा है। तो जो नाइट्रोजन पहुँची उससे तो फुटाव बढ़ा, अब जो जड़ें निकलेंगी, फुटाव के साथ साथ जड़ें निकलना भी जरूरी है। तो नाइट्रोजन का प्रभाव तो हमें नजर आता है कि कल्ला निकल गया, पत्तियाँ आ गई, लेकिन जड़ें कैसी हैं? इसी कारण से अगर जड़ें छोटी रह जाती हैं तो कल्ला तो निकलता है, लेकिन बालियाँ छोटी रह जाती हैं, कल्ले छोटे रह जाते हैं। तो इस तरह से आप फास्फोरस कर सकते हैं। फिर आप माइकोराइजा का प्रयोग कर सकते हैं। उस समय वैसे तो बुआई के समय माइकोराइजा का प्रयोग करना चाहिए था, लेकिन अगर वहाँ पे भी नहीं कर पाए तो माइकोराइजा क्या करती है, इन जड़ों के साथ आ जाती है और फास्फोरस को उपलब्ध कराती है। अब माइकोराइजा कहाँ होनी चाहिए? यहाँ होनी चाहिए। तो डीएपी डालने के से पहले, हालाँकि दोनों को एक साथ प्रयोग नहीं करना है, हम कुछ दिन पहले माइकोराइजा डाल दें, पहली सिंचाई से एक हफ़्ते पहले डाल दें या सिंचाई के एक हफ़्ते बाद डालें, दोनों को एक साथ नहीं डालना है। खाद और माइकोराइजा के बीच में करीब एक हफ़्ते का अंतर रखें। तो जो माइकोराइजा हमने डाली है वो भी ये धीरे धीरे बढ़ बढ़ के नीचे आएगी। और माइकोराइजा क्या होती है, फंगस होती है, कवक होती है। वो जो कवक है यहाँ पे आके इसका इंफेक्शन करेगी जड़ों का, और जड़ों को बढ़ाएगी और जड़ों के माध्यम से फिर फास्फोरस का अपटेक हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, डीएपी तो प्रयोग करना करना है, माइकोराइजा का भी प्रयोग कीजिए ताकि जड़ें अपना काम अच्छा करें। तो माइकोराइजा पे भी मैं एक वीडियो बना चुका हूं, आप उसको देख सकते हैं कैसे माइकोराइजा जड़ों में सहायता करती है। तो हमें फास्फोरस की उपलब्धता बढ़ानी है तो तो हमें माइकोराइजा को बढ़ाना होगा, या हम माइकोराइजा नहीं तो पीएसबी जो होते हैं फास्फोरस सोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया या माइक्रो, उनका भी प्रयोग कर सकते हैं, वो भी फास्फोरस की उपलब्धता को बढ़ाते हैं। तो कुल मिला के बात यह, अगर आप बुआई के समय आपने फास्फोरस नहीं दिया है तो आप डीएपी को प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन उसके पहले और बाद में, पहले या बाद में माइक्रोराइजा या पीएसबी का प्रयोग करें ताकि फास्फोरस की उपलब्धता बढ़े। फास्फोरस को ऊपर नहीं जड़ में होना चाहिए, तभी उसका फायदा है। डीएपी का जो शुरू में फायदा मिलता है वो नाइट्रोजन का मिलता है। तो हमें ऐसा लगता है कि ये फास्फोरस काम कर रही है, वो फास्फोरस काम नहीं कर रही, वो नाइट्रोजन काम कर रही है। तो फास्फोरस बहुत धीरे धीरे नीचे जाता है। अगर हम पीएसबी को प्रयोग करेंगे, माइक्रोराइजा का प्रयोग करेंगे, तो ये जो डीएपी वाला जो फास्फोरस था वो जड़ों तक पहुँचने में सहायता करवाएगा, ये माइक्रो उसको सहायता करवाएँगे। तो इससे हम लाभ ले सकते हैं, लेकिन दोनों को एक साथ मिला के प्रयोग नहीं करना, अलग अलग प्रयोग करना है। करीब एक हफ़्ते का अंतर रखिए दोनों के प्रयोग में आगे पीछे। तो ये ऐसा तो हम फास्फोरस पूरा कर सकते हैं। अब मान लीजिए पोटेशियम भी छूट गया था हमारा, तो पोटेशियम कैसे डालें? तो हम यहाँ एमओपी को डाल सकते हैं सिंचाई से सिंचाई से पहले। तो एमओपी में क्या होता है, देखिए पोटेशियम होता है जो पानी के साथ घुल के नीचे चला जाता है, हालाँकि नाइट्रोजन से कम चलता है लेकिन फास्फोरस से ज्यादा चलता है। तो जो पोटेशियम का जो मूवमेंट है वो फास्फोरस से ज्यादा है। तो सिंचाई के साथ क्या होगा, थोड़ा नीचे आ जाएगा, जो दूसरी सिंचाई करेंगे तो वो पोटेशियम भी नीचे आ जाएगा। तो आप एमओपी को भी प्रयोग कर सकते हैं अगर आपने बुआई के समय नहीं दिया है। तो जो सबसे ज्यादा समस्या आती है वो फास्फोरस की आती है। तो फास्फोरस के लिए मैंने उपाय बता दिया है क्या करना है, लेकिन ध्यान रखें डीएपी को खड़ी फसल में हम नहीं डालते हैं, तभी आप डालें अगर वो बुआई के समय नहीं डाल पाए हैं। और उसके साथ आप माइकोराइजा का प्रयोग करें ताकि जड़ें अपना काम अच्छा करें, और पीएसबी का काम कर, पीएसबी भी प्रयोग करें ताकि फास्फोरस को सोलराइज मतलब फास्फोरस को घुलनशील बनाते हैं। तो इसको अंतर जो है खाद का और इन बायोफर्टिलाइजर का एक हफ्ते का रखें, या तो एक हफ्ते पहले डाल दें या एक हफ्ते बाद डालें। पहले डाल दें अच्छा रहेगा, क्योंकि जब सिंचाई करेंगे तो अच्छा ही काम कर जाएंगे। तो इस तरह से आप जो है अच्छा कल्लों का फुटाव ले सकते हैं, कल्ले भी स्वस्थ निकलेंगे। तो ये हमको अगर ये थोड़ी सी टेक्निक अपना लेंगे तो हम वैज्ञानिक विधि है ये, मतलब वैज्ञानिक तर्क है, कारण है कि क्यों हम ऐसा कर रहे हैं कि उसकी फास्फोरस को हमें जड़ों तक पहुंचाना है, और क्योंकि फास्फोरस मिट्टी में फंस के रह जाता है उसको नीचे तक पहुंचाना है। तो ये हम बायोफर्टिलाइजर भी यूज करें, खाद भी प्रयोग करें, तब हम पूरा तो लाभ नहीं ले सकते लेकिन थोड़ा बहुत लाभ जरूर ले सकते हैं। तो जो हमसे कमी हो गई है उसको हम थोड़ा बहुत पूरा कर सकते हैं, लेकिन भविष्य में अगली बार जब भी आप करें तो पूरा जो फास्फोरस और पोटेशियम बुआई के समय ही दें। ये हमारे तब है जब हमारी उस समय छूट गई है, तब के लिए ये मैंने प्रयास बताए हैं कि तब हम क्या प्रयास कर सकते हैं। ये मेरी बात आपको समझ में आई होगी कि कैसे हम छूटी हुई खाद को पूरा कर सकते हैं। एमओपी के साथ कोई समस्या नहीं है, एमओपी डाल के आप सिंचाई कर दीजिए, लेकिन उतना लाभ नहीं मिलेगा जितना अगर हम बुआई के समय दे देते, लेकिन हाँ ये थोड़ा बहुत नुकसान की भरपाई कर लेगा। तो आप इस तरह से नाइट्रोजन फास्फोरस को मैनेज कर सकते हैं। तो इन वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि जिन किसान भाइयों से गलती हो गई है तो उस गलती को कैसे सुधार सकते हैं और अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। और चर्चा इस प्रकार की चर्चा के लिए कृषि किसान प्लेलिस्ट को देखिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।